नमस्कार, आप सभी का बहुत-बहुत सुवागत है, आप News 18 अंडिया देख रहे हैं और आपके साथ मैं हूँ रुबिका लियाकत अगर मैं आपसे कहूँ कि मैं दुनिया के सबसे बड़े rescue और rehabilitation center में खड़ी हूँ तो आपकी जहन में क्या आएगा? हो सकता है आप किसी developed nation के बारे में सोचें शायद आपकी जहन में अमेरिका आजाए या रशा आजाए लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि मैं हिंदुस्तान की बाद कर रहे हूँ जहां पर दुनिया का सबसे बड़ा rescue center है, shelter है नाम है उसका वन्तारा और उस वन्तारा के दिल में धड़कता है वो दिमाग, वो चहरा जो आज हर किसी के जहन में समाया हुआ है मैं इस वक्त invite करना चाहती हूँ धीरूबाई अंबानी के पोते, मुकेश और नीता अंबानी के बेटे अनन्त अंबानी को बहुत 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 शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, बातशीत करने के लिए सबसे पहले तो इस खूबसूरत project के लिए आपको धेर सारी बधाईया ये आपका passion है के profession है? ये मेरा passion है और ये तो मेरा एक हमने ये पूरा ये सोच रचाया था, बच्पन से ही माता जी ने मुझे सिकाया था हम जानवर का और अलग-अलग जीव जन्तू का सेवा कैसे करें तो बच्पन से ही मेरे घर में माता जी मेरे से पहले जब वो छोटे थे उन्होंने 20-25 कुतों को पाला था घर पे मंबई के लिए वो तो बहुत बड़ी बात होती है 20-25 कुते घर पे फ्लैट में रखना सांटा क्रूज में रहते थे वो उनके शादी से पहले और माता जी ने मुझे सिखाया कि जो बेजुबान जानवर है उसका सेवा सबसे बड़ी सेवा है वो ही सबसे बड़ी पुन्य वाली सेवा है और वो ही धर्म है और वो ही एक ऐसे चीज है जो आदमी को बहुत सारा पुन्य प्राप्ट करा सकता है तो इस विचार से हमने ये काम पच्पन से चालू कि पच्पन में हमने एक लाख पालतू जानवर का चालू किया था फिर हम सोचे जामनगर कैसे आना हुआ मतलब आप क्या रहे है कर्जत में थे मुंबई में सबकुछ आपके पास था मा ने बच्पन से एक एक पूरा बेज बना कर रखा था आनन तंबानी जामनगर कैसे आ गया है मेरे दादा जी और मेरे जो दादी जी है दादी जी जामनगर के है तो दादा जी ने एक सपना सोचा था कि हम जामनगर में दुनिया का सबसे बड़ा रिफाइनरी बना है पिता जी ने वो सपना साकार की दादा जी की पिताजी ने यहां खुद जामनगर में 10-12 साल रहकर यह रिफाइनरी बनाई जो दुनिया का सबसे बड़ा रिफाइनरी है अब यहां न्यू एनरजी का भी एक बहुत बड़ा कॉंपलेक्स बनने जा रहा है जानवरों के लिए इसके लिए सोचा माता जी ने मेरे माता जी ने जामनगर में हजार एकर पर एक जंगल खड़ा कर दिया आप तो एरपोर्ट से आये होगे तो आजू बाजू में आपने देखा होगा कि पूरा बंजर जमीन है पड़ यहां आप देखोगे तो आपको जाड़ी जाड़ देखा जाएगा तो माता जी ने यह पूरा बहुत महनत की 1995 से बच्पन से मेरा घर यही है मैं जितना मुंबई का हूं उतना जामनगर का हूं तो हम यहां बसे तो माता जी ने पूरा एक टाउन्शिप बनाए हमारे जो करमचारी है उनको रहने के लिए इसे टाउचिप बनाए है जैसे अगर वहां जाओगे तो आपको लगे है आप कालिफोर्निया में आप तो देखी होगे पर साथ साथ में यहां दुनिया का सबसे बड़ा आम का बगीचा भी बनाया गया है वो जो तस्वीर हमने देखी थी कॉंडुलीजा ब्राइस के हाथ में बास्किट था उसमें केसर के आम थे और कहा गया था कि वो धीरूबाई अम्मानी के बाग से आए हैं लेकिन अनन कंबानी ने यह कब सोचा के यहां पर जा तो जब मेरे पापा हमें हमेशा जंगल ले जाते थे रंथंबोर, गीर, बांदवगड, काजी रंगा, पेंच, हम सब बच्पन में जंगल पापा खाली एक एक ही समय है पापा हमें चुट्टिया में लेके जाते थे तो जंगल होता था हम और कहां चुट्टी जाते ही नहीं थे जंगल तो हमें वाइड लाइफ सा बहुत प्र स्थीन था फिर, जैसे मैं बड़ा होते गया और मैं समझता गया मैंने सूचा कि वाइड लाइफ के लिए कुछ काम चाहना ज़ा एक जा मैं मैक्सिको गया तो मेक्सिको में तो तो प्रकिस अभी भी अलउट थे जोब आफ मेक्सि को मैं इसे थे उक निंग कहाना नही लिगर जो बाग है उसो चोट पूट जाती है, भालू जो रीच होता है उसे भी कभी-कभी बहुत दिकत में आ जाती, कभी accident हो जाता है, कभी कुवा में गिर जाता है, कभी तो cancer हो जाता है, तो हमें विए सुझा है कि wildlife के लिए पशु के लिए जो साधारन पशु है, जो farm animals जिसे हम कहते हैं, उसके लिए तो बहुत सारे लोग काम करते हैं, wildlife के लिए बहुत कम लोग हैं, इसलिए wildlife के लिए कच करने का सोचा, तो जिब Anand Ambani के मन में ये विचार आया तो पहला शक्स कौन था, जिसे आपने जाकर ये बताया कि मैं ऐसा कुछ करना चाहता हूं और उसका reaction क्या था? मम्मी थे, मम्मी को मैंने बताया, मम्मी ने पहले बार कि इसलिए आपको टीम ज़रूर, कि अकील आपने कर सकते हूं ये खागे मैंने बहुत कोशिश ह придए, तो चोहिए हमा भी ये इसलिए मैं होगा इनना में ऑप शापतों भी साव वात् हु Avatar और मुझे अपने दर्श्रकों को अगर अनन जी ये बात अगर मैंने नहीं बताई तो ये नाइंसाफी होगी, पिछले साथ घंटे से अनन्तमबानी हमारे साथ है, हम पूरे इलाके में घूम रहे हैं, in fact अभी तो हमने अनन जी खुद बता रहे हैं कि 40% ही घूमा है, कितना बड़ा ये इलाका है, यहां कितने आप जानवर लेकर आए हैं, कितनों को बचा है आपने अभी तक हमने ये 2000 से 2500 एकर में बनाया है यहां का हॉस्पिटल जो है, इसमें 6 surgery centers है, inpatient ward है, outpatient ward है, MRI machine है, जो मेरे साथ से इंडिया में एक ही है, CT scan है, जानवरों के लिए, robotic surgery machines है, lab है, जिसमें 100 से जादा वेग्नानिक काम करते हैं, और laboratory specialist भी यहां काम करते हैं मतलब वो सुविधाएं ऐसी हैं कि आप किसी शांदार 5 star, जो human beings के hospital होते हैं, वो भी कम पड़ जाएंगे, मैं सच बता रही हूँ, इतनी शांदार यहां पर सुविधा है, लेकिन कितने जंगली जानवरों को आपने rescue किया है? अब तक हमने यहां 25,000 से जादा जंगली जानवरों को rescue किया गया है, और हमें बहुत सारे जानवरों का ज्यान भी रखा गया है, हम यहां से teams पूरे भारत में, सब जगा भिजवाएं, जूस में भिजवाएं, forest department का बहुत सारे अलग-अलग forest department का हमने मदद किया, उन्हों आपकी उम्र के जो नौजवान है, उनका passion, उनका shock वो बहुत अलएदा होता है, मतलब किसी को car racing पसंद है, किसी को अलग-अलग destination पर जाकर अपना सब कुछ बसाना पसंद है, आप जामनगर आ गए, आप लोगों के साथ कम और जानवरों के rescue मेरा जान जानवरी है, मैं जा कुछ भी हो जाए, दिन में, दो घंटा, रोज हर दिन, दो घंटा, जानवरों के लिए मैं काम करता हूं, और मैं यही सोचता हूं कि मैं कितने जानवर को दिन में बचा सकता हूं, आज कितना का मैंने भला किया, और मैं कितने का भला कर सकता हूं, और इससे मुझे अच्छ मैं आठावीस साल का हूँ, मैंने आठ साल के उमर से ही यह काम चालू कर दिया था और स्कूल से छुटता था तो मैं इधर ही करता था और जो मेरे दोस्त है वह भी जानवर प्रेमी है और मेरी अभी होने वाली पत्नी रादिका आपको बहुत सारी मुबारक बाद सबस्पेदेतो और आप तो शादी भी जाम नगर में ही कर Rush पूरे दुनिया को आप यहां परिकटा कर रहे हैं जानगर के रिवासी है और मैं शादी इसलिए कर रहूँ कि उनका घर यहां है और हमारा भी हम Gujarat के है महाराष्टर भी तो यह तो प्रिवेडिंग यह हो रहा है शादी तो मुंबई में होगा प्रिवेडिंग यह है और यह हमारा घर है और हम यह जाम्दागर के वासी के साथ हमारे बहुत सारे जो मेरे उनके साथ शादी प्री वेडिंग करेगे तो अलगी मज़ा हो तो आपकी होने वाली धर्मपत्नी आपके इस प्रोजेक्ट को कितना सराती है कितना उनका योगदान है वो क्या कहती है वो भी एक बहुत बड़े जानवर प्रेमी है और कभी भी यह नहीं बुलती है कि आप कि अगर मैं अवेलेबल नहीं रहता हूं है मैं मौझूद नहीं रहता हूं यहां तो वो खुद पशुवेद से बात कर लेते हैं वो खुद हमारे जो ट्रस्ट के मैनेजर्स हैं उनसे बात करके फीडबैक लेते हैं और वो खुद कोई-कोई हाती है जो उनको आवाद से ममी ने बचपन से ही मुझे सिखाया है और वो खुद मतलब ममी ने हमें जब कभूतर मांजा से कड जाते थे तो ममी जब हम छोटे थे मम्मी उनको घर पर लाते थे मंमी पाल थे उनका पॉसंद करते थे ममी ने घर पे एक बाज का बच्चा जब जोटा का गिर जया था जाड ज़रूरत नहीं है और काम तो काम होता रहेगा दुनिया चलती रहेगी पर जानवर के लिए यह एक हमें प्रेड़ना मिलती है सब मम्मी से और सब से कि हम जानवर के और काम करें यह तो आपको मैं भी भी बोला जो आप देखा यह तो खाली एक छोटी सी जाकी है मतलब एक तो हमने आपने जो गजराज और देखिए साक्षात गनेश जी जो है उनकी मूर्थी आपने यहाँ पर स्थापत की हुई है सैक्डव हाती आपने रेस्क्यू किये हैं आप अलग-अलग इलाकों से रेस्क्यू करके वाइल कैट्स को भी लेकर आए हैं इन फाक्ड प्रदानमंत्री नरेंड रमोदी का भी प्रोजेक्ट टाइगर को ले लिजे जो किनिया से चीता लाए गए थे उनको आप देखिए प्रदानमंत्री ने जो भारत के लिए किया है और जो वाइड-लाइफ के विशे में किया है मैं मानता हूँ कि उन्होंने बहुत बड़ी काम किया है कि चीता प्रजेक्ट को सफल किया प्रोजेक्ट लाएन जो गीर में है कर सकतें उन्होंने ये प्रोजेक्ट आगे बढ़ाया था और हम सब उनसे प्रेमना लेते हैं हम उनका 0.5% भी जानवर के लिए करें, हमारे लिए बहुत बड़ी बात है, वो तो बहुत बड़ी सोच रखते है, कर सकते हैं, हम भी जितना हमारे से होसता है, हम जानवर के लिए करते हैं, और उनका जो प्रेरना मिलती है, वो कुछ अलगी मसूस होता है, एक अलगी पावर कि हम और कुछ करें। जब भी हम उनको टीवी पर सुनते कि प्रोजेक्ट लाइन जब चीता आए तो बहुत खुशी होई। तब आपने रिलेट किया था इस बात से? हमारे चीते जो भारत से चले गए थे जो भारत से एकदम इक्स्टिंक्ट हो गए थे उनको वापस लाना बहुत बड़ी बात है। तो इस जो उनको किया ये एक बहुत धादिर नारीफ बात. अनन्तमनी का पैशन पूरे देश को समझ में आ गया है। लेकिन इस पैशन को क्या और आप पढ़ देंगे और इसका कोई मुकाम है या जामनगर तक यह सीमित रहने गाला है तो हम जामनगर में एक ऐसे केंदर बनाना चाहते है कि हम कपैसिटी बिल्डिंग यहां से करें हम यहां से जितने भी हमारे वेद जो पशुवेद है उनको हम पूरे भारत में भेज़ें यहां सिखा कर कि भारत में ऐसे हमारा यह मकसद रहेगा एक भी एंडेंजर जानवर बिमारी से ना मरे कैप्टिविटी में और जितना हो सके हमं इसोरे को मदत करें से जाधा चिड़ियागर है हम सब को जितना हो सकी क का buttons करना चाहते है कि वह दुनिया का number one बने और भारत इसमें एक लीडिंग बने और भारत पे हम चालू करें कि dodate डायसा, इसमें सांसा भून पून से सागर रहा है तो हम यह चाहते है कि Jamnagar एक ऐसा hospital, lab अपने देखा ऐसे एक बने कि जहाँ होगा और rescue center hospital जैसे आपको हमेशा बढ़ता रहेगा जिससे जरूर होगी उस हिसाब से हम बढ़ेगे और बचाओ कारियो में करेगे और जैसे भगवान हमें शक्ती देगे उस हिसाब से करेगे मुझे पूरा यकीन है कि आप जो inspire हुए है अपनी मा से आप चाहेंगे कि ऐसे लाखों अनन्त पैदा हों हिंदुस्तान में लेकिन उसके लिए आपको inspire करना भी जरूरी है तो एक आम आदमी जो यह जानना चाहता है देखना चाहता है कि आपने किस तरीके की facility बनाई है व बिल्कुल अब हम जैसे जानवत पर सेटल हो जाए हमारा जूलोजिकल पाक खुलेगा हमारा hospital के लिए हम एक visitor gallery बनाएंगे और यह not for profit है यह बिल्कुल सेवा का कार्या है जैसे मैंने आपको का यह प्राणी संग्रालय ने यह प्राणी सेवालय है तो हम यह लोगों को यह उनको एक अलग प्रेरना से भावक होकर कुछ जामर के लिए करने जरूर बुलाएगे और हम ऐसे भी सोच रहे हैं कि हम colleges और स्कूल के बच्चे के लिए एक education hub यह तैयार करें कि उनका visits करा है और इस पर काम चालू है और जल्दी ही जनता इसका लाब ले पाएगी हिंदुसान हमेशा से इस बाद पर फक्र करता है कि वसुदेव कुटुम्मकम के प्रिंसिपल में यकीन रखता है आपने जानवरों के लिए भी इनफाक्ट जामनगर को एक वसुदेव कुटुम्मकम का हब बना दिया है अगर यह कहूं मैं तो घलत नहीं होगा सनाथन में मुझे मुझे बहुत प्रेणा दी आप अगर देखोगे तो हमारे बहुत रेलिजिस हैं जी भगवान जो भी है भगवान के कारण हम सब है श्री कृष्ण केहते थे हाती घोडा पाल की जै कनिया लाल की और श्री कृष्ण के सबसे प्यारे होते थे गाई हाती घोड़ा और हमारे हरे और धिश्वता य investment हरे कर वहां जापर है हर चाप्रियों सोर्स्थी मोर पंग्राइख और और हमें सनाथन से यह कि मुझे यह सीक मिली है कि हर एक जान इस इस मनुष्य हो यह पक्षी हो यः's जान हो यह थी और सेवा करने का मुक् firearms बहुत कम लोगों को मिलता है तो मैं बहुत धन्यवाद मांगता हूँ और बहुत आभार हूं ने मुझे कि ऐसे जानवरों का सेवा करने का मॉक्त दी और यह तो मेरे लिए बहुत बड़ी खुश नसीब की बात है कि मुझे वगवान ने ये सेवा करने का मौपा लिए और वो चीज आपकी आँखों में चमकती भी है आपकी बातों में जलकती भी है हमने देखा कि आप कैसे एक एक शक्स को यहां पर बनी चीजों को दिखा रहे थे आप इसी तरीके से मिरंतर आगे बढ़ते रहे और ये जो सेवा भाव है ये जो आपने अपने सेवा लह जानवरों के लिए खासकर वो जो हमेशा से बेडियों में रहे हैं उनको आजाद किया है उनको आगे बढ़ाया है उसके लिए आपको फूब सारी शुब काम नाए और अपना ख्याल रखिएगा और उन तमाम जानरों का जो हमेशा से परिशान रहे हैं बहुत बहुत धन्यवार बहुत बहुत धन्यवार बहुत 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 धन्यवार